आज हम देखेंगे कि डेमोग्राफिक डिविडेंड क्या होता है, डेमोग्राफिक एडवांटेजेस क्या होता है और कैसे डेमोग्राफिक डिविडेंड डेमोग्राफिक डिजास्टर बनता जा रहा है, इसके बारे में जानेंगे। दूसरा हमारा एडिटोरियल हो जाता है कैसे रशिया और चाइना के रिलेशनशिप बढ़ रहे हैं, वहां पे इंडिया का क्या स्टांस होगा, ये देखना हमारे लिए जरूरी है। हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Dr Amit IAS Academy के डेली इनिशिएटिव UPSC Samachar में। मेरा नाम नेहा है और मैं आपका सभी का वेलकम करती हूँ। UPSC Samachar हम आज देखेंगे। UPSC Samachar में हम 18 SEPTEMBER के आज एडिटोरियल, जैसा आपको पता है प्रीलिम्स की फाइव न्यूज कवर करेंगे, एक एडिटोरियल डिस्कशन देखेंगे। उसके अलावा जो बच्चे आज फर्स्ट टाइम आए हैं उनके लिए इन्फॉर्मेशन है कि पिछले तीन सालों में हमारी एकेडमी ने 108 सिलेक्शन दिए हैं। 2024 में 51 सिलेक्शन थे हमारी एकेडमी से, 2023 में 24 सिलेक्शन हुए, जिसमें जिनकी अनिल कुमार फर्स्ट रैंक आई है वो हमारी एकेडमी के ऑफलाइन स्टूडेंट रहे हैं। जो बच्चे HCS के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए हमारी एकेडमी ने न्यू बैच लॉन्च कर दिया है। जैसे अभिमन्यु बैच अभी हाल फिलहाल में चल रहा है, जिसमें प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू की आपको फुल फ्लैश तैयारी करवाई जाएगी। ये दोनों में मिलेगा आपको, ऑफलाइन भी और ऑनलाइन भी। आप इसको यहाँ पे इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम दोनों में देख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा आप हमारी एकेडमी का ऐप है Dr Amit IAS Academy करके, आप उसमें भी जाके पूरी डिटेल्स चेक कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, ठीक है। और ये नंबर्स अवेलेबल हैं, आप यहाँ भी कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। तो चलते हैं, आज स्टार्ट करते हैं मैं 18 SEPTEMBER की एडिटोरियल डिस्कशन की तरफ। देखो इसमें क्या है, ये हमारा इंडेक्स है। इंडेक्स में पेज नंबर थ्री पे हमारी न्यूज आई हुई है, प्रीलिम्स फैक्ट है। इसमें बोल रहे हैं rain harvesting works reveals megalithic burial site. कैसे आ, केरला के अंदर आपकी आ, रेन रेन सॉरी रेल हार्वेस्टिंग वो हो रही थी, प्लांट प्रोजेक्ट चल रहा था, उसमें मेगालिथिक के बरियल्स का क्या हुआ, डिस्कवर हुए। तो वहां पे हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं कि मेगालिथ क्या टर्म होती है ना। सेकंड हमारा पेज फोर पे है साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, टेलीस्कोप क्या होता है, मॉडर्न टेलीस्कोप क्या है, ठीक है, वैसे कैसे ये और ज्यादा बेटर बनते हैं पुराने टेलीस्कोप से। नेक्स्ट हम प्रीलिम्स फैक्ट में देखेंगे आपके जो आ, इंडिया और चाइना के बॉर्डर पे हमारे जो डिस्प्यूट चल रहे हैं वहां पे हमारा रेजोल्यूशन नहीं हो रहा है, रिसोल्यूशन नहीं हो रहा है, उसके तरफ देखेंगे। सेकंड हम देखेंगे प्रीलिम्स फैक्ट है जो Rapa Nui genomes restore the real history of an old trouble peoples troubled peoples. इसमें हम देखेंगे जो आपका रापा न्यू आइलैंड है, ईस्टर्न आइलैंड भी बोलते हैं, इसके बारे में स्टडी करेंगे। इसकी जो रिसेंटली स्टडी आई है उसने क्या बोला है ना, इसके हिस्टोरिकल इवेंट्स के बारे में देखेंगे। नेक्स्ट हमारा जीएस टू से रिलेटेड है इंटरनेशनल रिलेशनशिप में। इसमें हम देखेंगे कि कैसे चाइना और रशिया की जो रिलेशनशिप है वो एसिमेट्रिकल बनती जा रही है और इंडिया का क्या स्टांस है, इंडिया कैसे, मतलब इंडिया के लिए क्या पॉजिटिव है क्या नेगेटिव है, वैसे तो नेगेटिव ही है इसमें। उसके अलावा हम देखेंगे हमारा जो लास्ट में एडिटोरियल डिस्कशन होता है जिसमें हम देखेंगे डेमोग्राफिक एडवांटेजेस क्या है इंडियन इकोनॉमिक स्वीट स्पॉट, कैसे डेमोग्राफिक एडवांटेजेस के बारे में जानेंगे, जैसे डेमोग्राफिक डिविडेंड कैसे इंडिया को एडवांटेज दे रहा है, कैसे अगर वो प्रॉपर हम एक वे में ना करें तो कैसे demographic disaster demo sorry demographic dividend demographic disaster बन रहा है ना, ये चीज देखेंगे। टर्म्स होती हैं, आप यूज कर सकते हो ना। इसके अलावा हमारा फर्स्ट प्रीलिम्स फैक्ट की न्यूज है। इसमें क्या है, रिसेंटली एक प्रोजेक्ट चला था केरला केरला के अंदर, a rain water harvesting project by the Koduvayur Grama Panchayat in Kerala leads to the discovery of numerous megalithic burials on uh, Kudi Kudikalad hills. ठीक है, ये आपका प्रोनाउंसिएशन देख लेना। इसमें क्या है कि जो आपका rail rain water harvesting project चल रहा था, जो रेन वाटर हार्वेस्टिंग प्रोजेक्ट था उसमें क्या हुआ है कि आपके ना मेग, इसमें आपकी क्या है मेगालिथिक के बरियल्स मिले। देखो इसमें ये मेगालिथिक वर्ड्स के बारे में जानेंगे, इस टर्म का मतलब क्या होता है। देखो मेघा मतलब बड़े स्टोन, ठीक है, लिथिक मतलब स्टोन्स होता है, मेगा मीन्स थोड़ा साइज में बड़े हो और लिथिक का मतलब स्टोन होता है। तो कैसे जो बड़े स्टोन्स के बरियल्स मिले हैं, जैसे आपने सुना होगा हिस्ट्री में माइक्रोलिथ। माइक्रोलिथ क्या होते हैं कि टीनी स्टोन्स होते हैं, उनसे जैसे हम क्या बनाते थे, एक्सिस बनाते थे ना, तो वो क्या थे, वो आपकी लेट न्यू न्यू जो एज I थी, ओल्ड एज स्टोन एज I थी, उसमें थे। ये मीजोलिथ में थे, मेगालिथिक स्टोन आपको मीजोलिथिक उस एरा में मिलते हैं, ठीक है। तो ये आपके देखो कुछ स्टोन्स दिखा रखे हैं इसमें। अब देखो मेगालिथ क्या होती है, मेगालिथ होता है लार्ज स्टोन स्ट्रक्चर और monuments from pre historic times, यानी प्री हिस्टोरिक टाइम में आपके क्या मिले हैं, लार्ज स्टोन्स के आपके बरियल्स मिले हैं, ठीक है। अब देखो इसमें हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है कहाँ कहाँ मिलते हैं इंडिया के अंदर। देखो इंडिया जैसे ये सपोज that India है तो डेक्कन एरिया में मिलेगा आपका, नॉर्थ ईस्टर्न रीजन या यानी इंडिया के इस साइड रीजन में जो आपका आज बांग्लादेश है, बंगाल है, आपका जो और ईस्टर्न रीजन रह गया वहां पे है, ठीक है। और फिर parts of the South India, South India Deccan south north east region में मिले। जो आपके मेगालिथ है वो थ्री टाइप के होते हैं, डोम्स हो गए, डोन्स हो गए आपकी, कैंस सर्कल हो गए और मिनहीर्स हो गए। मिनहीर्स ये क्या कैसी स्ट्रक्चर होती है, जैसे आपके डोम्स हो गए, डोम्स में क्या होता है, आपके बड़े बड़े जो स्टोन्स होते हैं, जैसे बड़े बड़े स्टोन्स के ऊपर क्या होगा, एक कैप स्टोन होगा, यानी बड़े बड़े स्टोन्स पे एक कैप स्टोन उसको कवर करेगा। आप इसके ना सर्च करके देख सकते हैं स्ट्रक्चर कैसे होती है। दूसरा हम देखेंगे कि can circle, circle इसमें क्या होता है कि जो बरियल है, जो आपकी बरियल है उसको बिल्कुल एग्जैक्ट बीच में रख देंगे, उसके साइड में क्या कर देंगे, सर्कल बना देंगे बड़े बड़े पत्थरों से। नेक्स्ट हम देखेंगे मिनहीर्स। मिनहीर्स में क्या होता है कि एक बहुत बड़ा स्टोन बरियल्स के ऊपर रख देंगे, ठीक है, तो मिनहीर्स हो गया। इसमें एक्सप्लेन भी गया, किया गया है इनको। डोम, डोम्स क्या होते हैं आपकी, upright stones covered by a large capstone. Upright stones होते हैं वो लार्ज कैपस्टोन से कवर्ड होते हैं। फिर आपका कैंस सर्कल्स क्या होते हैं, ग्रेव मार्कर्स होते हैं। वाइल ग्रेव मार्कर्स मतलब जहां पे ग्रेव है उसके आसपास मार्क कर देते हैं, ऐसे एक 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 पत्थर करके गोल आकार में उसको रख देंगे, ठीक है। उसके बाद मिनहीर्स क्या होते हैं, टोल टोल अपराइट और एक लार्ज स्टोन होगा, ठीक है। इसके बाद देखो कि मिले कहाँ है, मेगालिथिक साइट हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। अगर सपोज दैट प्रीलिम्स में आपका क्वेश्चन आता है, जैसे अगर मैं आपसे पूछूं कि नॉर्थन वेस्ट आपकी सबसे माइक्रोलिथिक साइट कौन सी है, जैसे बुर्जा होम है, है ना, तो आपके जैसे कहाँ पे एक डॉग के और ह्यूमन के साथ अवशेष मिले हैं ना, कुत्ते के एक आदमी के साथ, ये हमें शो करता है कि हम कुत्तों को पालतू बना के रखते हैं, तो ये कहाँ मिले हैं ये आप मुझे कमेंट करके बताओ, है ना। जैसे कर्नाटका, तमिलनाडु, केरला, ये इन सब में क्या मिले, एंशिएंट बरियल्स मिले किसके, मेगालिथिक के। ये हमें इंडिया की हिस्ट्री के बारे में बताते हैं, इंडिया के कल्चर के बारे में बताते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट हमारा न्यूज हो जाती है साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड। इसमें देखते हैं टाइप ऑफ टेलीस्कोप। देखो टाइप ऑफ टेलीस्कोप में दो होते हैं, रिफ्रैक्टिंग और रिफ्लेक्टिंग मॉडल्स। रिफ्रैक्टिंग क्या होता है, पानी में क्या होता है, रिफ्रैक्शन होता है, यानी एक मीडियम से दूसरे मीडियम में एंटर कर रही है जब लाइट। आपने कभी देखा होगा पानी में टॉर्च मार के तो वो थोड़ा सा रिफ्रैक्ट हो जाती है ना, जैसे आप देखोगे कि रेनबो बनती है, वो क्या होता है, वाटर ड्रॉपलेट्स में एंटर करती है लाइट और वो स्पेक्ट्रम हो जाती है, ठीक है। रिफ्रैक्शन, रिफ्लेक्शन क्या होता है, रिफ्रैक्शन तो आपका मैंने बता दिया उसका कि पानी की ड्रॉप है उसमें लाइट आई और फिर वो रिफ्रैक्ट होगी। लेकिन रिफ्लेक्शन क्या होता है, जैसे इस पे लाइट पड़ रही है, हमें कैसे विजिबल हो रहा है कि इस पे लाइट ऑब्जेक्ट पे पड़ के हमें दिख रही है, जब हमें दिख रही है यानी ये रिफ्लेक्शन है, तो इसके बेसिस पे टेलीस्कोप बनते हैं, है ना। अभी रिसेंटली क्या है, एक्सट्रीम लार्ज टेलीस्कोप बना है, जैसे जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप है। अब बताओ मुझे जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप है किस किस कंपनीज ने मिलकर बनाया? एक तो नासा है, एक यूरोपियन यूनियन है, उसके अलावा कौन कौन सी कंट्रीज ने मिलकर बनाया और ये कहाँ किस पॉइंट पे, जैसे एल वन एल टू आपके पॉइंट्स होते हैं, कहाँ पे ये लोकेटेड है, आप मुझे बताओ, है ना। देखो इसमें आप है ना, मतलब इसको एक बार ओवर थ्रू कर सकते हैं। इसमें जैसे हेक्सागन शेप्स में होते हैं, बहुत सारे मिरर्स लगे होते हैं टेलीस्कोप के अंदर, वो क्या करते हैं पूरी लाइट को कैप्चर करते हैं, मतलब बहुत दूर तक के ऑब्जेक्ट की सारी लाइट को कैप्चर करके आपकी आईज तक दिखाते हैं। जैसे आप देख रहे हो तो इस पे पूरी लाइट आपकी जो भी ऑब्जेक्ट है उसकी गिरेगी और फिर वो आप तक दिखेगी। देखो इसका ऑब्जेक्टिव क्या होता है लार्ज टेलीस्कोप का, छोटे टेलीस्कोप का हमें समझ में आता है, बट लार्ज टेलीस्कोप हमें क्यों चाहिए, जेम्स टेलीस्कोप हमें क्यों चाहिए? इसका रीजन है कि आपको जो स्पेस में एक्टिविटीज हो रही है ना उसका पता होना चाहिए, ठीक है। जो स्पेस की सेलेस्टियल बॉडीज होती है ना उनके बारे में जानने के लिए हम क्या करते हैं, टेलीस्कोप बनाते हैं। तो इसमें यही है कि टेलीस्कोप क्या है कि तो टूल होती है, ऑब्जर्व करती है डिस्टेंट ऑब्जेक्ट को। एक ऑब्जेक्ट है उसमें जो डिस्टेंट डिस्टेंस है वो बहुत दूर ऑब्जेक्ट है, उसको ऑब्जर्व करने के काम आती है ना, कलेक्ट करती है सारी लाइट को, ठीक है, फिर वो आप तक पहुंचाती है। इसमें क्या मतलब सेलेस्टियल वंडर्स हो गए जो हमारे स्पेस के अंदर हो गए उनको देखने के लिए होती है, मैग्नीफाइंग इमेजेस होती है ना, focusing on front light rays पे फोकस करती है। इसके बाद देखो आ, आपका एप्रीचर क्या होता है, इसमें होता है open opening that the collects lights, यानी लाइट को सारी को कलेक्ट करके आप तक पहुंचाना। जैसे पूरी लाइट आ रही है, मिरर्स पे गई है, उसको एक पॉइंट तक लाना, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, लेंसेज वर्सेस रिफ्लेक्टर्स बता रखा है। लेंसेज क्या करते हैं, बिहाइंड द लाइट होती है, ये सारे आपकी फिजिकल की फिजिक्स की टर्म्स होती है ना। Mirror together focus light offering better clarity देते हैं, रिड्यूस क्या करते हैं डिस्टोरेशन। जो आपके रिफ्लेक्टिंग रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप होते हैं ना, उनका क्या करते हैं, वो मिरर्स होते हैं उनके अंदर। मैंने आपको बताया ना हेक्सागोन मिरर्स होते हैं, वो मिरर्स क्या करते हैं, आपकी बेटर क्लियरिटी देते हैं। जो बीच में डिस्टोरेशन आ रहा है, जो भी डिस्टर्बिंग चीजें आ रही है, उनको साइड करके उसकी पूरी आपको इमेज देते हैं ना। उसके बाद फीचर ऑफ टेलीस्कोप के फीचर क्या होते हैं, ब्राइटनेस होती है, विजिबिलिटी होती है, जो आपकी सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट्स हो गए स्पेस के अंदर उनको देखते हैं ना, उनके आ, जो ब्राइटनेस है उनकी प्रॉपर होती है, मतलब आप तक उसको इमेज को पूरी वो करते हैं बिना किसी डिस्टोर्शन के। उसके बाद जैसे इसमें एग्जाम्पल है, Sirius is the brightest star, हमने इसमें देखा है, मैग्नीट्यूड कितना 1.46 का। देखो टेलीस्कोप सेटअप ऑन माउंटेन्स पे क्यों रखे जाते हैं, ये बहुत बार आप देखोगे कि हमने भी लद्दाख में अभी रिसेंटली बहुत बड़ा टेलीस्कोप फिट किया है। तो ऐसा क्यों होता है कि वो माउंटेन्स पे होते हैं? पहला रीजन बेटर क्लियरिटी, यानी आपके कम बादल वादल कम होंगे, आपका एटमोस्फेयर क्लियर रहेगा, जो ऑब्जेक्ट है उसको आप बहुत अच्छे से देख सकते हैं विदाउट एनी डिस्टर्बेंस, ठीक है, आपके बीच में डिस्टोरेशंस नहीं आएंगी, reduce atmosphere distortion, clear sky है ना, यही बोल रहा है स्पेस टेलीस्कोप में, है ना। उसके बाद एडवांटेज एडवांस टेलीस्कोप में क्या बोल रहा है, एक्सट्रीमली लार्ज टेलीस्कोप है, लोकेटेड कहाँ पे है, ये आपका चील में चाइल में लोकेटेड है, ठीक है। उसके बाद जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप है, ये कहाँ लोकेटेड है, ये आप मुझे कमेंट करके बताओ ये कहाँ लोकेटेड है ना। इसका जो कौन सा L one, L two, L three, L four, L five, five points हैं आपके अर्थ के और सन के अराउंड। जब अर्थ रिवोल्ट करती है, रिवोल्व करती है तो अर्थ के साइड में है, एक अर्थ और सन के बीच में है, एक अर्थ के फ्रंट में, एक अर्थ के बैक पे है, एक सन के बैक साइड पे ना, जब हम अर्थ की साइड होती है। तो ये जेम्स वाला कौन से पे लोकेटेड है ये आप मुझे बताओ, है ना। अब देखो नेक्स्ट न्यूज हो जाती है हमारी प्रीलिम्स फैक्ट है इंडो चाइना बॉर्डर पे। हमने कल प्रॉपर इसका डिस्कशन किया था कैसे हमारे डिसएंगेजमेंट चल रहा है 75% जब हमारे जयशंकर जी हैं जो हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर, उन्होंने बोला है, तो ये उसके रिगार्डिंग न्यूज है। ये हमने कल अच्छे से मैप को इसमें पूरी कवर की थी। आज इसमें कुछ ऐसा प्रॉपर पॉइंट्स नहीं आए, अनरिजोल्व चल रहा है हमारा इशू, हमने एलएसी का देखा था प्रॉपर सारा, ठीक है। नेक्स्ट हमारी हो जाती है प्रीलिम्स फैक्ट की ही है ये हमारा, Rapa Nui genomes reveals the genetic history and population dynamics of eastern island inhabitants, ठीक है। इसमें क्या बोल रहे हैं, राप, एक तो ये देखो रापा न्यू जो जीनोम स्टडी है वो कहाँ हुई है, ये एक ईस्टर्न आइलैंड है जो आपके साउथ अमेरिका से हंड्रेड थोड़ी सॉरी थाउजेंड किलोमीटर दूर है। जो चील का चाइल्ड का एरिया हो गया ना, चिली जो एरिया हो गया, अर्जेंटीना चाइल्ड हो गया है ना आपका, तो उससे क्या है थाउजेंड किलोमीटर दूर है।
तो उसके अंडर में ये आता है। इसने क्या बोला है, इसने रिसेंटली स्टडी किया। देखो आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है रापा जो आ, ये आपका रापा न्यू एरिया है, रापा न्यू आइलैंड है, ये किसके लिए फेमस है। यहाँ पे ना आपको कुछ ऐसे देखो, यहाँ पे गुड़िया सी गुड़िया सी आपको दिख रही होगी, कुछ ऐसे स्ट्रक्चर हैं, ये हमें फाइंड आउट मिली है। यानी आप देखो कि बहुत मतलब तीस तीस मीटर के पत्थर की ना गुड़िया के आकार में स्ट्रक्चर बना रखी है। तो हमारे लिए ना मतलब एक ऐसा क्यूरियोसिटी हो जाती है कि कब बनाई होंगी, किसने बनाई होंगी, कैसे किसी मतलब इतने पुराने टाइम में इसको कैसे डिस्कवर किया होगा, और वो आइलैंड जो पैसिफिक के बीचों बीच है, कहाँ से वहां पे लोग आए होंगे ना, तो वो है। अभी देखो पहले क्या बोलते थे कि उस आइलैंड पे जो लोग रहते थे वो due to over exploitation of resources खत्म हो गए, ये उन्होंने पहले स्टडी में बोला। लेकिन अभी नई स्टडी क्या बोल रही है कि नहीं ऐसा नहीं हुआ, वो 1700 में जो आपका यूरोपियंस का इन्वेड हुआ था उसके बाद वो धीरे धीरे खत्म हुए, ये बात बोल रहे हैं नई स्टडी के हिसाब से। देखो अब ये Rapa Nui known as people of eastern island बोले जाते हैं, आर पोलिनेशियन नेटिव्स, पोलिनेशियन के नेटिव है, island of the southern eastern Pacific Ocean के अंदर ये लोकेट करता है। इसके ये फेमस के किसके लिए है, मॉन्यूमेंट स्टोन्स, जो गुड़िया गुड़िया के आकार के जो स्टोन्स थे उनको क्या बोलते हैं आपकी मोई, ठीक है, मोइस के लिए फेमस है। इसमें ये कॉम्प्लेक्स सोसाइटी एंड उसके कल्चर को रिफ्लेक्ट करते हैं, कैसे उनका कल्चर रहा है। सिग्निफिकेंट पॉपुलेशन ग्रोथ थी, ड्रामेटिक डिक्लाइन हुई, किस वजह से डिक्लाइन हुई, रीजंस uh, बोले जाते हैं कि एक्सटर्नल फैक्टर्स भी हो सकते हैं, इंटरनल फैक्टर्स भी हो सकते हैं, उनकी पॉपुलेशन एकदम डिक्लाइन होगी, जो जैसे हम बोलते हैं ना हड़प्पन सिविलाइजेशन की पॉपुलेशन कैसे डिक्लाइन हुई, वैसे रापा न्यू में क्या था कि पॉपुलेशन रहती थी, उन्होंने ये जो मोइस मॉन्यूमेंट स्ट्रक्चर थी ये बनाई थी, कैसे डिक्लाइन हुए, दो रीजन हो सकते हैं, या तो बाहर से लोग आ गए, यूरोपियन इन्वेड हुआ होगा, या इंटरनली क्या हुआ होगा, इंटरनली ही आपके ओवर एक्सप्लोइटेशन ऑफ रिसोर्स हुआ होगा, इतने रिसोर्स नहीं रहे, आ, एक आइलैंड था, बाहर से कहीं से रिसोर्स आ नहीं सकते, तो ये भी एक कारण हो सकता है, ये स्टडीज में बोला गया है ना। लार्ज थी, stable before the European contact previously thought, है ना, लेकिन रिसेंट स्टडी में क्या बोला है कि ये रिजोल्यूशन रिसोर्सेज ओवर एक्सप्लोइटेशन का जो आइडिया था ना उसको चैलेंज कर रहा है ये अभी जो रिसेंट स्टडी हुई है, इस पे ये पूरा आर्टिकल है। अब इसके बाद हम ने, नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं, हमारे इंटरनेशनल रिलेशनशिप का हो जाता है। इसने बोला है कि the deepening Sino Russia relationship exacerbated by the Russian growing economic reliance on China, ठीक है, ये मेरे थोड़े रिफ्लेक्शन की वजह से मैं टर्म नहीं पढ़ पा रही हूँ। देखो इसमें क्या बोल रहा है, इसमें Russia growing economic reliance on China, Russia कैसे मतलब चाइना और रशिया कैसे एक दूसरे के साथ अपने रिलेशन बना रहे हैं, ये यहाँ पे इतने विजिबल नहीं है। जब आप इस आर्टिकल को एक बार गो थ्रू होके देखोगे तो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि पहले रशिया का सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट और इंपोर्ट किसके साथ होता था, यूरोपियन कंट्रीज के साथ। अब यूरो, यूरोपियन कंट्रीज को रिप्लेस करके कौन आ गया, चाइना आ गया। तो कैसे ये दोनों के रिलेशन इंडिया के लिए इंपैक्ट कर रहे हैं। देखो asymmetrical between Russia and China, China dominates bilateral trade with Russia, export Up to 30.4% of Russia total export. जो रशिया का टोटल एक्सपोर्ट है उसमें 30.4%, आप देख रहे हो कितना ज्यादा कंट्रीब्यूशन है चाइना का, है ना, जबकि जो चाइना का वो ओनली 3% है। अब देखो इसमें क्या है कि जो Russia export to China are largely energy dependent. जो Russia export to the China को कर रहा है वो किस पे एनर्जी डिपेंडेंट है। हम भी रशिया से बहुत सारी एनर्जी जैसे ऑयल हो गया ले रहे हैं, लेकिन हम क्या कर रहे हैं, हमारी जो यूटिलिटी है उसके लिए यूज कर रहे हैं। बट चाइना क्या कर रहा है कि चाइना एक दो ऐसा होता है ना कि घर का पैसा घर में ही रह जाए, वो वाला सीन है। चाइना कितना इतनी एनर्जी ले रहा है इससे और इसके बदले में पैसे मिल रहे हैं, मतलब वहीं पे ट्रेड आपस में कर रहे हैं। China export to Russia are more diversified, ठीक है, जबकि आपका जो चाइना का एक्सपोर्ट है रशिया के साथ वो और सभी मैटर्स में, लेकिन देखो एक चाइना एक रशिया है, तो जो चाइना रशिया को एक्सपोर्ट कर रहा है, चाइना बहुत सारी डाइवर्स चीजें भेज रहा है, लेकिन रशिया से चाइना क्या ले रहा है, एनर्जी ले रहा है, कितनी, 70%, ठीक है। रशिया इकोनॉमी बहुत ज्यादा किस पे हो गई, रिलायंट हो गई है एनर्जी रेवेन्यूज पे। जो रशिया है उसके पास बहुत ज्यादा ऑयल है, एनर्जी है, तो किस पे रिलाई करती है, इन्हीं चीजों पे रिलाई करती है उसकी इकोनॉमी। तो यहाँ पे देखोगे 30 से 50% उसका जो फेडरल बजट है वो रेवेन्यू से ही चल रहा है, जो एनर्जी वो बेच रहे हैं, ठीक है। इसमें नेक्स्ट क्या बोलता है, Russia rely on the China for, इसलिए रशिया किस पे रिलाई कर रहा है, चाइना पे रिलाई कर रहा है, क्योंकि चाइना से वो क्या ले रहा है, बहुत सारे गुड्स एंड प्रोडक्ट्स ले रहा है और बदले में एनर्जी भी दे रहा है, ठीक है। तो इसमें क्या समझ में आ रहा है कि चाइना की जो डिपेंड, रशिया की जो डिपेंड डिपेंडेंट है, रिलायंट है, वो चाइना पे बढ़ती जा रही है। इससे इंडिया को क्या इम्पैक्ट होगा वो हम इसमें नीचे देखेंगे। देखो इंडिया को क्या इम्पैक्ट होगा कि अब अगर चाइना, अगर रशिया अगर बहुत ज्यादा रिलायंट रिलायंट हो जाएगा चाइना के ऊपर, वो सारे रिसोर्स अगर चाइना एक्सपोर्ट भी उसका उसी के साथ, इंपोर्ट भी उसका उसके साथ, अगर ऐसी सिचुएशन आ जाती है ना तो रशिया की अपनी ऑटोनॉमी कहीं ना कहीं हार्म होगी, हैम्पर होगी। वो हमारे लिए क्या इम्पैक्ट करेगी, जब कहीं ब्रिक्स जैसी समिट्स में बात आएगी तो वो फेवर करेंगे एक दूसरे को, है ना। वहां पे कहीं ना कहीं इंडिया बिल्कुल ऑटोनॉमस फैसले नहीं ले पाएगा रशिया के साथ, और ना रशिया इंडिया के साथ ले पाएगा। तो कहीं ना कहीं हमारे लिए ये एक अच्छी न्यूज नहीं है, ठीक है। इसमें यही बोल रहे हैं कि कैसे आपका रशिया चाइना के साथ अलाई अलाइंड हो रहा है और उसके लिए हमारी जो इंडिया है उसके लिए ये एक अच्छी न्यूज़ तो नहीं है, क्योंकि इंडिया को क्या चाहिए, एक ऑटोनोमस बायलैटरल डिसीजन होना चाहिए ना। अगर रशिया चाइना के साथ अलाइन करेगा तो हमारे वैसे ही चाइना के साथ इतने काउंटर आर्ग्यूमेंट्स रहते हैं, मतलब डिस्प्यूट्स रहते हैं, चाहे बॉर्डर अभी चल ही रहा था, हमने इससे पिछले न्यूज़ में देखा है ना। तो हमारे पहले ही जैसे श्रीलंका में देखो, म्यांमार में देखो, चाइना ने हमें चारों तरफ से कवर कर रखा है, अब वो रशिया के साथ भी अलाई हो जाएगा, है ना, तो हमारे लिए कहीं ना कहीं एक कंसर्न है, ठीक है।
इसके बाद हमारा एडिटोरियल हो जाता है डेमो, डेमोग्राफिक एडवांटेजेस का, ठीक है। डेमोग्राफिक डिविडेंड और डेमोग्राफिक डिजास्टर देखेंगे इसके अंदर हम, ठीक है। आ, इस आर्टिकल को एक बार आप अपने बिहाफ पे पढ़ने की कोशिश करना, ठीक है। आपको पता होना चाहिए डेमोग्राफिक डिविडेंड क्या होता है, डेमोग्राफिक डिजास्टर क्या होता है ना। इस आर्टिकल में डायरेक्ट मेंशन नहीं है, बट आप डेमोग्राफिक डिजास्टर भी देख सकते हो, बहुत बार आता है ये न्यूज का, चाहे आप इसको एसए में यूज कर सकते हो, जीएस थ्री में भी यूज होता है, ठीक है। अभी देखो ये क्वेश्चंस हैं, मेंस में पूछा गया है। देखो मैं demographic dividend in India will remain only theoretical use unless our man power become more educated, aware, skilled and creative, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट दी गई है, इस पे इन्होंने पूछा है, ये इस आर्टिकल के बिहाफ पे क्वेश्चन है आपका। देखो कॉन्टेक्स्ट क्या है इसमें, हमारी रैपिडली इकोनॉमिक ग्रोथ है drives by its demographic advantages. जो हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ हो रही है, आपको पता होगा कि इंडिया अभी फिलहाल फिफ्थ लार्जेस्ट आपकी डेवलपिंग कंट्रीज में आ रही है जीडीपी के हिसाब से, मतलब फिफ्थ लार्जेस्ट जीडीपी की है इंडिया की। तो इस हिसाब से है ना, इंडिया के अंदर क्या है, देखो अकॉर्डिंग टू इंडिया, इंडिया की पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, यंग पॉपुलेशन एवरेज मानी जाती है कि 29 एज की है ना जो वर्किंग पॉपुलेशन है वो इंडिया की बहुत ज्यादा है, ठीक है। तो इंडिया की वो वर्किंग पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, इससे हमें क्या फायदा मिल सकता है, इससे हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर में बहुत ज्यादा हेल्प होगी। अगर पॉपुलेशन अच्छी है तो हमारे लेबर्स अच्छे मिलेंगे, लेबर्स अच्छे मिलेंगे तो हमारी इंफ्रास्ट्रक्चर बूस्ट करेगी। जैसे आपको पता है कि हमारे जो यूथ है वो बाहर जाके हमें क्या देता है, वहां से रेमिटेंस देते हैं, मतलब वहां पे जैसे डॉलर्स लेके हमारे इंडिया के अंदर भेजते हैं ना, तो ये हमारे लिए बेनिफिट का ही काम करते हैं। लेकिन वो डेमोग्राफिक डिविडेंड कैसे डेमोग्राफिक डिजास्टर बन रहा है, देखो अगर आपके पास पॉपुलेशन अच्छी है, यंग पॉपुलेशन है, बट यंग पॉपुलेशन को अगर स्किल्स नहीं आएंगी, सपोज that आपके आज के टाइम में एआई का जमाना, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होनी चाहिए, आपको कंप्यूटर स्किल्स होनी चाहिए, आपको टेक्नोलॉजी की नॉलेज होनी चाहिए, आपको मतलब हर तरीके से एडवांस मतलब एडवांस टेक्नोलॉजी की नॉलेज होनी चाहिए, बट आपके पास नहीं है तो आप क्या होगे, आपके पास यूथ तो है बट अब वो डिजास्टर बनता जा रहा है, क्योंकि नौकरी तो नहीं है, नौकरी नहीं तो अनएम्प्लॉयमेंट होगी, अनएम्प्लॉयमेंट होगी तो उनको खाना देना पड़ेगा, यानी सब्सिडीज होंगी, सरकार पॉलिसीज बनाएगी, सरकार का पैसा किसमें चला जाएगा, सब स्कीम्स के अंदर चला जाएगा। ये हमारे लिए डिजास्टर भी बनता है जब अगर यूथ को प्रॉपर नॉलेज, एजुकेशन, स्किल्स नहीं है। तो इंडिया का फोकस होना चाहिए कैसे उसको मेंटेन करके रखे ना। देखो अभी ये यही बोल रहा है कि कैसे चैलेंजेस है, लो लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन है, पार्टिसिपेशन ही कम कर पा रहे हैं क्योंकि स्किल्स ही नहीं है उतनी, ठीक है। आउटडेटेड लेबर लॉज हैं, जो हमारे लेबर लॉ हैं वो बहुत आउटडेटेड है, उनको प्रॉपर वेजेस नहीं मिलते हैं, आपका एक्सप्लोइटेशन होता रहता है, प्राइवेट मतलब इनफॉर्मल सेक्टर भी है आपका बहुत ज्यादा, जहाँ पे आपके रजिस्ट्रेशन ही नहीं है कि ये मतलब जैसे हाउस वाइफ है वो आपकी प्रॉपर रजिस्टर ही नहीं है कि कोई काम है कि नहीं है ना।
उसके अलावा क्या है आपके shortage of skilled worker, shortage है स्किल्ड वर्कर की, कैसे इन इश्यूज को हम एड्रेस कर सकते हैं, इंप्रूव कर सकते हैं उनकी स्किल्स को, उनको स्किल प्रोवाइड कर सकते हैं। प्रमोटिंग लेबर इंसेंटिव्स, उनको लेबर इंसेंटिव्स प्रोवाइड कर सकते हैं। Demographic dividend and ensure sustainable growth, तो डेमोग्राफिक डिविडेंड कैसे आपका इंश्योर करे सस्टेनेबल ग्रोथ को, ठीक है। India's economic emergence and labour force dynamics, इसमें बोल रहा है कि मैंने जो आपको बताया अभी वो सारा इसमें एक्सप्लेन है। World fastest growing large economy है इंडिया की, फिफ्थ रैंक है हमारा, की रोल हम प्ले करते हैं। Media medium age of around 28 years and 63% of population being of working age, जो मैंने बताई ना 28 ईयर के आसपास है, 63% पॉपुलेशन आपकी वर्किंग एज की है। ये आपका इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का एक रेशियो है कि 55.2% इन 2022 में क्या है आपकी लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट है। तो हमारी बहुत हाई पार्टिसिपेशन फोर्स है। अगर इसको हम अच्छे से जो एरियाज है उन पे लगाएंगे तो हम बहुत अच्छी एक ग्रोथ ला सकते हैं अपने इकोनॉमिक सेक्टर में, है ना। अगर ऐसा नहीं होगा तो हम एक जॉबलेस ग्रोथ भी देख सकते हैं ना। अब क्रिएट हमें न्यू अपॉर्चुनिटी करनी पड़ेगी, जैसे ईज ऑफ डूइंग बिजनेस हो गया, नेसेसरी रिफॉर्म्स लाने की जरूरत है, context of production must come from the states हो गया, सेंटर स्टेट के रिलेशन, ये क्या बता रहे हैं कि कैसे हम इसको ठीक कर सकते हैं, जैसे सेंटर स्टेट कोलैबोरेट करके चीजें करें, है ना। आपका ईज ऑफ डूइंग बिजनेस लेके आए, जैसे स्टैंड अप इंडिया हमने स्कीम लेके आई है, ठीक है, युवास को स्किल देने के लिए बहुत सारी इंडिया ने गवर्नमेंट ने स्कीम्स लॉन्च की हुई है, ठीक है। Capital led growth and labour intensive sector, technological technological advancement लेके आओ आप सेक्टर में, ठीक है। उसके अलावा क्या बोल रहे हैं इकोनॉमिस्ट आपके इसमें बोल रहे हैं कि आपकी जो अबंडेंट लेबर सप्लाई है उसको आप इंक्रीज करो, ठीक है, प्रॉपर सेक्टर वाइज लगाओ। अगर ये इंसान इस चीज में, जैसे क्या होता है कि आईआईटीएंस होते हैं ना, सपोज स्टूडेंट्स हैं, तो वो पहले ही देख लेते हैं कि ये आपके सॉफ्टवेयर में अगर इसको नॉलेज प्रोवाइड गई तो उसको सॉफ्टवेयर कंपनी हायर कर रही है, अगर इसने डिजाइनिंग में की है तो इसको डिजाइनिंग वाली कंपनी हायर कर रही है। तो पहले ही आप एडवांस उनको सिर्फ स्किल कर रहे हो तो कंपनीज के साथ भी कोलेबोरेशन रखो ताकि आपका जो ग्रोथ है ना, जो डेमोग्राफिक डिविडेंड्स है वो प्रॉपर सेक्टर में जा पाए, है ना। उसके बाद क्या बोल रहे हैं, micro and small medium entrepreneurs MSMEs का आप वो लेके आओ, है ना। Decline in implementation the new labour codes and negative signals को डिक्लाइन करो। High growth and labour intensive sector हो गया आपके, ये कुछ डेटा दिया गया है कि कैसे हमारी जो इंडिया का हाई पोटेंशियल है टॉयज में, अप्रेजल्स में, टूरिज्म में, लॉजिस्टिक्स में, उसमें आप लेके आओ, बेटर पेइंग जॉब्स लेके आओ, important of the skilling the work force.
कैसे आप वर्कफोर्स को क्या कर सकते हो, इंप्रूव कर सकते हो। तो इसके अलावा हमारा क्या क्या है इसमें, address through the public and private partnership को हम ये सारे उसके वो दिए गए हैं कि कैसे हम अब अपने डेमोग्राफिक एडवांटेजेस बना रहे हैं कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप लेके आओ, है ना, स्किल शॉर्टेज को डील करो, लेबर सरप्लस लेके आओ, लाइफ लॉन्ग प्रोसेस होनी चाहिए, स्किल एक ऐसी, इसमें स्किल के बारे में बता रहे हैं, skill must be a life long process आपकी। आपका artificial intelligence and machine learning, machine learning मैंने कल आपको टॉपिक बताया था मशीन लर्निंग क्या होती है, आपको आई थिंक आज इस चीज से आप क्लियर होंगे। Risk due to rise of the artificial intelligence and machine learning, तो लो स्किल्ड जॉब एक रिस्क बनता जा रहा है अगर हम प्रॉपर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के रिगार्डिंग में और आपकी मशीन लर्निंग के रिगार्डिंग में अगर उनको पहले ही एजुकेट करेंगे तो हमारा ये रिस्क भी कम होगा। India has second largest talent pool है किसमें, आपका आर्टिफिशियल लर्निंग में और आपका मशीन लर्निंग में, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग में। But there is a 51 gap between supply and demand, a gap that is expected to widen. कितना गैप है, 50% गैप है किसके बीच में आपका, कितनी सप्लाई और कितनी डिमांड है किस चीज में, आपके आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग में। तो हमें इसको डील करने के लिए जो हमारी डिविडेंड है उसको प्रॉपर एजुकेशन प्रोवाइड करेंगे, स्किल प्रोवाइड करेंगे, ताकि वो इस गैप को क्या कर पाए, कवर कर पाए, और इससे क्या होगा, हमारी इकोनॉमी बूस्ट होगी। हमारी इससे क्या क्या हो सकता है, क्या क्या प्रॉब्लम सोल्व हो सकती है, अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम सोल्व हो सकती है, जॉबलेस ग्रोथ की प्रॉब्लम सोल्व हो सकती है, हमारी जीडीपी बढ़ेगी, जो हमारे लाइफस्टाइल का इनिशिएटिव लिया है वो इंप्रूव हो सकता है। तो ये सारे पॉइंट्स कोलैबोरेट करके हम लिख सकते हैं आंसर राइटिंग में। आ, ये आपका कंक्लूजन हो जाता है कि कैसे हम हमारे स्किल टैलेंट पूल बना सकते हैं। तो आई थिंक आपको ये आर्टिकल क्लियर होगा। देखो हमारा नेक्स्ट कुछ क्वेश्चंस हैं इसमें, which country join BRICS in 2024। देखो अभी रिसेंटली चार कंट्रीज ने ब्रिक्स को ज्वाइन किया है 2024 में। ये हमारा पहला क्वेश्चन है, इसमें बताओ वो चार कंट्रियां कौन सी हैं। ये मैंने इसलिए पूछा क्योंकि रशिया और चाइना और इंडिया ये तीनों इसी ब्रिक्स के अंडर एक दूसरे से मतलब इन, इन तीनों में हम हम शामिल हैं, हमारे अलावा दो कंट्रीज और भी हैं, उनका भी आप नाम बता सकते हैं। Which is the first megalithic site, कौन सी पहली मेगालिथिक साइट हमारे इंडिया में डिस्कवर्ड की गई है। ये क्वेश्चन मैंने इसलिए पूछा कि ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं आपके। हमने आज हमारा फर्स्ट आर्टिकल देखा था मेगालिथिक साइट से। Which country owns Rapa Nui island, कौन सी कंट्री ओन करती है रापा न्यू आइलैंड को, जो हमने अभी रिसेंटली मॉन्यूमेंट से जो फेमस थी आइलैंड वो देखा था। Where is the James Webb space telescope located, ये मैंने आपको पहले भी क्वेश्चन पूछा है, कहाँ पे आपका जेम्स टेलीस्कोप है वो लोकेटेड है। नेक्स्ट हमारा by which one of the following acts was the governor general of Bengal designate as the governor general of India. किस एक्ट के तहत आपका governor general of Bengal governor general of India बना था? तो ये आपके कुछ ऑप्शंस दिए गए हैं एक्ट में।
Regulating Act, Pitt's Act, Charter Act nineteen sorry seventeen ninety three और चार्टर एक्ट 1833। ये आपके फाइव क्वेश्चन है। आज के लिए इतना ही था। Thank you everyone. 18 SEPTEMBER का न्यूज़पेपर एनालिसिस हम यहीं पे खत्म समाप्त करते हैं अपना, और नेक्स्ट हम कल से स्टार्ट करेंगे। Thank you.